तो दोस्तों, आज हम जो डिस्कस करने वाले हैं plan, वो आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर, और हमारा आपने थंबनेल भी देखा होगा जिसका साइज़ है ग्यारह बाई पच्चीस। इसी मॉडल को आज हम डिस्कस करेंगे। हमारे एक सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने हमारी पेड सर्विस के यूज किया, उनके कहने पर इस मॉडल को design कर रहा हूँ जिसका साइज़ मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ ग्यारह बाई पच्चीस। यहाँ पर ground floor, first floor, second और थर्ड, तीन फ्लोर मैंने design किए हैं। हालांकि ग्राउंड फ्लोर पर यहाँ पर केवल शॉप है, कुछ भी नहीं है। फर्स्ट फ्लोर से आपका रहने के लिए मकान design किया है मैंने, जिसमें रूम वगैरह, बेडरूम वगैरह design किए हैं, और साथ ही साथ सेकेंड फ्लोर पर भी design किया है। तो इसी plan को आज हम डिस्कस करेंगे पूरा ग्यारह बाई पच्चीस, जैसा भी आप मॉडल देख पा रहे होंगे। हालांकि साइज़ बहुत ही कम है ग्यारह बाई पच्चीस, लेकिन फिर भी यहाँ पर फुल पूरा आपको मकान देखने को मिलता है, सारी व्यवस्थाएं मिलती हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपसे गुजारिश जरूर करेंगे, अगर आपने अभी तक small house plan को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ ज़रूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन दबा दें। यदि आप हमारी पेड सर्विस का यूज़ करना चाहते हैं तो आप हमारी पेड सर्विस का यूज़ कर सकते हैं। नंबर आपको हमारा डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, व्हाट्सअप नंबर, आप वहाँ पर कांटेक्ट करें। किसी भी टाइप का नक्शा, design कुछ भी क्रिएट करवाना चाहते हो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, लेकिन वो एक पेड सर्विस होगी, आपको इस चीज़ का विशेष ध्यान रखना है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसका ग्राउंड फ्लोर स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले मैं ये दोस्तों ट्री हटा दूंगा, जिससे आपको जूम करके मैं आसानी से अच्छे से दिखा पाऊंगा। तो इस ट्री को मैं रिमूव कर देता हूं। जैसे मैं इस ट्री रिमूव करता हूं तो अब ये plan आप ऐसा देख पा रहे होंगे। अब हम आपको डिस्कस करते हैं इसका सबसे पहले ग्राउंड फ्लोर। तो मैंने जैसे कि बताया ग्राउंड फ्लोर पर इस पर सिर्फ शॉप मैंने design की है। एक ये जो शटर लगा है, आप यहाँ से एंट्री करेंगे तो केवल एक हॉल टाइप का आप देख पा रहे हो, सिर्फ स्टेयर्स मैंने design की है, जो कि आप नीचे से ऊपर जाएंगे और अपने फर्स्ट फ्लोर पर पहुँचेंगे। क्योंकि जो हमारे सब्सक्राइबर हैं उन्होंने ये रिक्वायरमेंट की थी केवल हमें नीचे शॉप चाहिए, उनके अकॉर्डिंग ये मॉडल मैंने design किया है कि केवल नीचे शॉप है, सिर्फ स्टेयर्स हैं जो कि आपकी ढाई फीट का है जीना, आप ऊपर यहाँ से जाएंगे, बाहर ये शटर दिया हुआ है। इसके बाद का बात करते हैं हम फर्स्ट फ्लोर की। तो ये इसका फर्स्ट फ्लोर है, मैं थोड़ा जूम इन आउट करता हूँ। ये स्टेयर्स हो गए, इससे आप माध्यम से ऊपर आएंगे ढाई फीट का। तो जैसे आप ऊपर आएंगे तो यहाँ पर ये आप जो स्पेस देख रहे हैं बहुत ही कम होगा, दो से ढाई फीट का स्पेस होगा क्योंकि जगह कम है। पीछे आपको एक बड़ा सा बेडरूम मिल जाएगा लगभग साढ़े दस बाई साढ़े ग्यारह फीट का। ये इसकी लंबाई की बात करें तो साढ़े ग्यारह फीट अप्रॉक्स होगी, चौड़ाई दस या साढ़े दस, क्योंकि ग्यारह फीट टोटल है, उसमें छः छः इंच की दीवारें हो जाएंगी। तो लगभग दस बाई साढ़े ग्यारह फीट का ये रूम आपको एक बेडरूम मिल जाता है, जो कि डायरेक्ट आप स्टेयर से आएंगे और रूम में इंटर करेंगे, लेकिन थोड़ा सा मैंने स्पेस यहाँ पर छोड़ दिया। और जस्ट इसके साइड में भी एक ये बेडरूम design किया है, जो कि रिक्वायरमेंट थी उनकी, एक डाइनिंग रूम की और एक बेडरूम की। तो ये डाइनिंग रूम है, यहाँ से आप एंट्री करेंगे और ये डाइनिंग रूम आपको मिल जाता है। अब 11 फीट में दोस्तों ये देखिए ढाई फीट का जीना निकल गया, इसके बाद ये वॉल्स भी निकल गई। तो लगभग अगर इसके हम साइज़ की बात करें तो ये सात फीट इसकी चौड़ाई होगी, लेकिन लंबाई इसकी काफ़ी है, आप देख सकते हैं। इसके बाद मैंने एक डोर दिया है, इस डोर से आप आएंगे आ पाएंगे इस बालकनी में। आपको यहाँ पर रेलिंग लगानी पड़ेगी क्योंकि यहाँ पर आप स्टेयर्स होगा तो आपको यहाँ पर दिक्कत मिलेगी, तो आपको चारों तरफ रेलिंग लगा देंगे। और इसके बाद अब आपको ये मिल जाता है सबसे फ्रंट में आपका लेटरिन और बाथरूम, जो रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग मैंने design किया है। उनका कहना था हमें लेटरिन बाथरूम फर्स्ट फ्लोर पर चाहिए, तो उन्हीं के कहने पर आधा ये लेटरिन बाथरूम आपको दोस्तों जो छज्जा निकलेगा बाहर उस पर होगा और आधा आपका छज्जे के पीछे होगा। तो ये टोटल खूब बड़ा सा लेटरिन बाथरूम, अगर आप चाहते हैं किचन design करना तो आप इसे किचन भी बना सकते हैं इस रूम को। अंततः जो रिक्वायरमेंट थी उसके अकॉर्डिंग मैं बता रहा हूँ, ये लेटरिन बाथरूम है, ये बेडरूम है और ये एक डाइनिंग रूम है। तो ये तो इसका फर्स्ट फ्लोर हो गया। अब हम बात करते हैं, और दोस्तों फर्स्ट फ्लोर पर ये मैंने रेलिंग दी है। स्टार्टिंग से आप देख पा रहे हो कि ये रेलिंग वगैरह भी आप ये देखिए कि रेलिंग मैंने यहाँ पर बनाई है। आपको यहाँ पर रेलिंग बनाना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर होगा स्टेयर्स, तो आपकी जगह नहीं होगी। अब हम बात करते हैं इसके सेकेंड फ्लोर की। तो सेकेंड फ्लोर पर आप जैसे आते हैं तो सेम टू सेम बेडरूम वही रहेगा, स्टेयर्स भी वही रहेंगी आपकी, बस आपका जो बदलेगा ये वाला जो डाइनिंग रूम था ये मैंने किचन बना दिया थोड़ा सा श्रिंक करके, छोटा करके लगभग पाँच फीट में, और इसके लिए एक डोर एक विंडो भी दे दिया, वेंटिलेशन की एक किचन हो गया। और जो आपका लेटरिन और बाथरूम कंबाइंड था वो सेम टू सेम वैसा ही रहा है। आप देख पा रहे हो सेम टू सेम वैसा ही है जैसा नीचे था। तो इसके लिए डोर और वेंटिलेशन के लिए ये प्रॉपर तरीके से डिजाइनिंग, हालांकि वेंटिलेशन की यहाँ पर आवश्यकता पड़ेगी तो स्टेयर्स को आप जाल वगैरह रखवा सकते हैं, जो मैंने जगह ये दो फीट की आपको बताई थी यहाँ अगर आप रखना चाहते हैं तो। तो ये तो इसका फर्स्ट फ्लोर और सेकेंड फ्लोर और ग्राउंड फ्लोर हो गया इलेवन बाई ट्वेंटी का। अब इसके लास्ट फ्लोर की बात करते हैं तो लास्ट फ्लोर पर कुछ भी design नहीं किया है। जो स्टेयर्स आई थी इसको ढक दिया है, ये डोर लगा दिया है, चारों तरफ बंद कर दिया है, चारों तरफ बाउंड्री कर दी है ये, और ये आपकी छत बना दी है। तो ये ग्यारह बाई पच्चीस फीट में जो रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग था वो House plan किया है। जैसा भी आपको वीडियो लगा हो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और जो हमारे सब्सक्राइबर थे वो आप इस वीडियो वॉच करें। अब कोई भी चेंजमेंट करना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, आप हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। तो ग्यारह बाई पच्चीस में मॉडल जैसा भी लगा हो हमें कमेंट करें, साथ साथ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करते हैं। अगर आपने अभी तक small house plan को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ ज़रूर कर लें। Thanks for watching.